ना करें। तो एक मेरा अनुमान है, हो सकता है मेरा अनुमान पूरा गलत हो जाए, हो सकता है इसके इर्द गिर्द हो, वो मैं आपके साथ बताने की कोशिश कर रहा हूं या सही मायने में कहा जाए तो हिम्मत कर रहा हूं, है ना, क्योंकि मैं थोड़ा इन चीजों से बचता हूं, पर क्योंकि आप भी बहुत सारे, आप भी मेरे भरोसे बैठे हुए हो और अगर मैं जवाब नहीं दूंगा तो फिर आपके मन में भी चलेगा कि सर फिर अब करेंगे क्या हम, है ना। तो मैं आपको एक सही गाइडेंस दे रहा हूं, आप इसके आसपास चल सकते हो। देखो अगर जनरल की बात करें तो जो मुझे लगता है वो ये कि लगभग 70 से ऊपर अगर आप मेल में 70 से ऊपर आपके नंबर हैं तो आपको फिजिकल की तैयारी कर लेनी चाहिए, है ना। मैं जितने भी मार्क्स बता रहा हूं उसमें आप प्लस या माइनस टू जरूर कर सकते हैं, प्लस माइनस टू या प्लस माइनस थ्री जरूर आप कर सकते हैं। जैसे आपके 69 नंबर आए या 68 आए, रिस्क ले लो थोड़ी सी, कोई समस्या नहीं है, हो सकता है कट ऑफ इससे भी नीचे चला जाए, लेकिन एक मैं आसपास की बात कर रहा हूं कि अगर इसके ऊपर है तो सेफ स्कोर है, हो सकता है कि आपका फिजिकल मतलब इसके ऊपर तो निकलने की पूरी उम्मीद है, है ना। वहीं अगर हम फीमेल की बात करें तो मेरा अनुमान बोलता है लगभग 55 से अबव अगर आपका है तो आपको तैयारी कर देनी चाहिए। ईडब्ल्यूएस ओबीसी का एक अपना अलग फिर सिस्टम है, रोस्टर सिस्टम और कई सारी चीजें हैं। तो अगर यहां पे मैं बात करूं तो आप मान के चलिए लगभग 67 से लेकर वही अगर हम 69 के आसपास की बात करें तो आपको प्रिपरेशन चालू कर देनी चाहिए। ओबीसी और इसमें कोई बहुत डिफरेंस नहीं आएगा, यहां भी मैं लगभग आपको यही कहूंगा कि आप इतना करें। गर्ल्स के केस में जरूर रहेगा और गर्ल्स के केस में ईडब्ल्यूएस ओबीसी का कट ऑफ थोड़ा हाई रहता है, है ना। आपने अगर अलग-अलग ऑब्जर्वेशन किया है तो यहां मेरा सजेशन है कि लगभग आप मान के चलिए, मैंने नोट करके भी रखा था, यहां पे आप मान के चलिए कि लगभग इसके आसपास ही रहेगा, 55 है, अ, ईडब्ल्यूएस, ये लगभग आप मान के चलिए कि 52 से लेकर 55 के बीच में ये हो सकता है। ये वाला थोड़ा सा ज्यादा हो सकता है, ये आपका समवेयर 57 से 59 के आसपास ये हो सकता है, है ना। अगर एससी और एसटी की बात करें तो ये थोड़ा सा और नीचे आ जाएगा, लगभग हम लेके चल सकते हैं कि 60 से लेकर 63, 64 के आसपास अगर आपके मार्क्स हैं तो ये हो जाएगा। गर्ल्स के केस में बात करें तो थोड़ा सा ये डाउन आ सकता है अराउंड 50 से 55 के बीच में, और अगर एसटी की बात करें तो ये थोड़ा बहुत और कम हो सकता है, समवेयर 58 से लेकर, आ, आप 60 मान लें, और गर्ल्स के केस में थोड़ा ये और डाउन हो जाएगा 50 से लेकर 55। गर्ल्स के केस में भी अगर हम लें तो ये शायद आपका 49 से लेकर 52 इसके आसपास ये हो सकता है।
ये क्या नंबर्स में बता रहा हूं, अगर आप इसके आसपास हो तो आपको फिजिकल की तैयारी करनी चाहिए। मैं ये बता रहा हूं, मैं कट ऑफ नहीं बता रहा हूं, है ना। और मैं आपको वैसे सारी चीजें बता ही चुका हूं तो मैं रिपीट नहीं करूंगा, लेकिन मेरा सजेशन ये रहेगा, आपको अगर लगता है आप ये चीजों को फॉलो कर सकते हैं, आप स्वयं भी डिसीजन ले सकते हैं क्योंकि करियर की बात है। लेकिन बहुत सारे फैक्टर्स को अगर आप थोड़ा ध्यान से सोचेंगे तो आपको समझ में आएगा कि यार वास्तव में हमारे हाथ में फिजिकल की प्रिपरेशन करना है, उसको अच्छा मजबूत करना है, उसमें कोई कसर नहीं छोड़नी है। तो अगर आप इस रेंज में हैं तो आपको प्रिपरेशन करनी चाहिए। कट ऑफ बहुत हाई जाएगा, बहुत कम उम्मीद है कि बहुत हाई जाएगा, क्योंकि बच्चे बहुत कम ऐसे बच्चे हैं जो जीके जीएस में अच्छा करके आए, तो कट ऑफ काफी कम जाएगा। सबके साथ वो समस्या थी, लेकिन अब देखना होगा कि नॉर्मलाइजेशन के बाद क्या होता है, है ना। दो चार पांच नंबर का डिफरेंस आएगा, तो ये उसके बाद है। तो फिलहाल अगर आपका स्कोर इस रेंज के आसपास है तो आपको फिजिकल की प्रिपरेशन शुरू कर देनी चाहिए। अगर आपको मेरी बातों से थोड़ी बहुत भी सहमति है या आपको जो भी लगा हो, है ना, अगर किसी को बुरा लगा हो, बाय चांस मैंने कुछ ऐसा बोल दिया जिससे किसी की भावनाएं आहत हुई हो, तो मैं क्षमा मांगता हूं आपसे, लेकिन जो है वो आपको बताना भी जरूरी है, है ना। तो सारी चीजें मैंने क्लियर करी हैं, जिनके इससे।